2024 में कौन बनेगा प्रधानमंत्री, लेकिन उससे पहले uttar pradesh की राजनीति में क्या सरगर्मियां हैं और कौन सा ऐसा नेता है कि जिसका पिता दूसरी पार्टी में हो और बेटी दूसरी पार्टी में। इस पिता और बेटी की कहानी में आखिरकार कौन सा ऐसा ग्रंथ रख दिया गया कि शायद चाहे वो हिंदू हो और चाहे वो दूसरे धर्म के लोग हों, उसमें बड़ा बवाल मचा हुआ है। नमस्कार, मेरा नाम है Durgesh Mishra, हाजिर हूँ एक बार फिर से Naye Mudde के साथ में। दरअसल uttar pradesh पूरी भारतीय राजनीति में एक बड़ा ग्राफ माना जाता है। uttar pradesh की सीटें 80 निकलकर सामने आती हैं और जिसमें से एक बदायूं सीट पर सांसद हैं sanghmitra maurya. ये sanghmitra maurya ऐसे पिता की बेटी हैं जिनके पिता ने Ramcharitmanas पर ही सवाल खड़ा कर दिया है और उस सवाल के बाद में भूचाल सा यूपी की राजनीति में ही नहीं बल्कि पूरी देश की राजनीति में खड़ा कर दिया है। कैसे? sanghmitra maurya बदायूं से सांसद हैं और उनके पिता स्वामी प्रसाद मौर्य सपा पार्टी में हैं, जो कि पहले BJP में ही थे। लेकिन इन दोनों के बीच में एक ऐसा पेंच फंस गया Ramcharitmanas का। वो Ramcharitmanas के लिए बोलते हैं कि इसमें कुछ ऐसी चौपाई हैं जिनको हटा दिया जाए, हस्तक्षेप किया जाए, या यूं कहे कि अगर नहीं हो तो इस ग्रंथ को बंद ही कर दिया जाए।
मैं सीएमओ औरैया समस्त जनपद वासियों को सबसे पहले मैं अपने गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ देती हूँ और साथ में मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि जो भी हमारे जनपद के आयुष्मान कार्ड लाभार्थी हैं, जिनका सूची में नाम है और कार्ड नहीं बना है, वो जल्द से जल्द अपने कार्ड बनवा लें। ये कार्ड पंचायत सहायक भी बनाते हैं और अपने गांव की आशा बहन जी से संपर्क करके बनवा सकते हैं या कोटेदार से संपर्क करके बनवा सकते हैं।
अब इसके बाद में जब देश के या uttar pradesh के कई नेताओं से बात की गई या कई धार्मिक लोगों से बात की गई या अन्य लोगों से बात की गई, तो निष्कर्ष ये निकल के आया कि चाहे वो BJP पार्टी के लोग हों, अच्छा होता क्या है, दो चीज़ें, BJP पार्टी के लोगों के ऊपर तो स्वामी प्रसाद मौर्य लगाएंगे ही आरोप, क्योंकि वो सपा पार्टी से आते हैं। लेकिन कुछ ऐसे नेता हैं जो सपा पार्टी में ही पहले रहे हैं, जैसे कि शिवपाल यादव की बात करें तो शिवपाल यादव ने भी इनके बयान से हाथ खड़े कर लिए हैं। उन्होंने बोल दिया था कि ये उनकी व्यक्तिगत राय है। अगर BJP के नेता से बात की गई तो उन्होंने बोला भूपेंद्र चौधरी ने, जो कि अध्यक्ष हैं इस समय भारतीय जनता पार्टी के uttar pradesh से, तो उन्होंने बताया कि ये उनकी एक ओछी मानसिकता है, वो बेरोजगार हो गए हैं, राजनीति करने के लिए कोई उनके पास मुद्दा नहीं बचा हुआ है, तो ऐसे मुद्दे खड़े कर रहे हैं। वो कब पूछा गया? जब sanghmitra maurya ने ये बताया कि पिताजी ने जो बोला है उन चौपाइयों को बोला है जो उसमें से हटा दी जाएं, बाकायदे वर्णन किया गया है, कहा है कि कुछ मीटिंगें कर ली जाएं, विद्वानों से चर्चाएं कर ली जाएं, तब उसको हटाया जाए। अब मामला फंस गया यहाँ पर कि sanghmitra maurya तो BJP में है, अब क्या ये पार्टी छोड़ेंगी या कोई दूसरा प्लान बनाएंगी। दरअसल हो ये रहा है कि जो पहले अगर हम सपा की बात करें तो अपर्णा यादव पहले सपा में थी, अब BJP में है और BJP में आने के बाद में भी उन्होंने हस्तक्षेप किया था। लेकिन BJP के पार्टी के लोग यानी कि BJP के ही अगर मंत्री, अब मामला फंस गया BJP पार्टी का और मामला फंस गया पिता और पुत्री का। अब पुत्री अगर BJP पार्टी में रहती है तो काम कैसे करेगी और पिता के पक्ष में नहीं बोलेगी तो क्या करेगी।
ये गणतंत्र दिवस पे हम अपने कानपुर देहात के सभी वासियों को ढेर सारी शुभकामनाएँ देते हैं कि सभी लोग जो है सुरक्षित और स्वस्थ तरीके से गणतंत्र दिवस को मनाएँ। हर बार हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं। इस बार भी बहुत उल्लास के साथ इसको मनाया जाएगा। सभी हमारे जो जनपद के वासी हैं वह उसको जो है छब्बीस जनवरी को अपना उल्लास के साथ गणतंत्र दिवस मनाएँगे और सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें और अपना ध्यान रखें।
तो पूरी राजनीति का जो समीकरण है वो अब Ramcharitmanas को लेकर बड़े ही सुर्खियों में है। लेकिन भूपेंद्र चौधरी ने जो बोला है वो भी कहीं ना कहीं बात सोलह आने सच निकलकर सामने आ रही है कि देश की राजनीति में कोई ऐसा पॉइंट नहीं बचा शायद कि वो अपनी बात रख पाएं, यानी कि स्वामी प्रसाद मौर्य तो वो चर्चा का विषय बने। अब जब ऐसे मुद्दे उठाएंगे तो चर्चा तो साफ जाहिर होगी ही। लेकिन एक बात तो तय है कि आप किसी भी धार्मिक ग्रंथ को उखाड़ने और बदलाने और समझाने से पहले उसकी पूरी जानकारी करें, तब आप बोलें तो शायद देश की राजनीति या यूं कहें कि देश के आस्थावान लोगों के साथ खिलवाड़ बिल्कुल नहीं होगा। इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो समझ में आया हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और हाँ, कमेंट बॉक्स में लिखकर ये ज़रूर बताएं कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने सही बोला या गलत। अगर आपने फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम और ट्विटर को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करें और हाँ, यूट्यूब पर आप बेल आइकन दबाएं और घंटी वाली आकृति पर ज़रूर दबाएं। नमस्कार।